प्यारे मित्रों नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल इस Rohit Arts & Classes में। आ, मैं हूं धर्मेंद्र सर। आज हम इस वीडियो में 12th आर्ट्स का यानी हिस्ट्री का जो है आपका जो है ऑब्जेक्टिव का सेट प्रैक्टिस करवाएंगे, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही एकदम ज़रूरी, एग्जाम में आपका लड़ने वाला प्रश्न है। तो चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। आज जैसा कि देख सकते हैं लिखा हुआ 12th हिस्ट्री सेट 1, आपको जो है बारी बारी से सब सेट मिलेगा, तो समय को देखते हुए जो है जल्दी स्टार्ट करते हैं। पहला देखिए प्रश्न है, आ, पहला जो प्रश्न है, इंडिका किसकी रचना है? मतलब इंडिका जो एक ग्रंथ है वो जो है किसकी रचना है, इंडिका की रचना किसने किया? तो बताइए इसका, आ, आप लोग चाहिएगा तो पहले आंसर भी देते जा सकते हैं। तो इंडिका पुस्तक की जो रचना है वो मेगास्थनीज ने किया था, यानी मेगास्थनीज जो था। और बताइए चाणक्य, देखिए इसमें चाणक्य जो है, आ, चाणक्य के और अन्य नाम क्या है? तो ऐसा भी प्रश्न आता है कि चाणक्य के अन्य नाम क्या है, तो चाणक्य का अन्य नाम और है विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त या इन्हीं को और एक नाम से जाना जाता है कौटिल्य के नाम से। इसी चाणक्य के सहयोग से जो है चंद्रगुप्त मौर्य जो है यानी, आ, मौर्य वंश की स्थापना किया था। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं। तो आगे देखिए सेकंड प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। आ, सेकंड प्रश्न, सेकंड प्रश्न दूसरा कह रहा है किस वंश को पितृहंता वंश के नाम से जाना जाता है। सेकंड प्रश्न है किस वंश को पितृहंता वंश के नाम से जाना जाता है। तो देखिए ऑप्शन है आपका शिशुनाग वंश, नंद वंश, हर्यक वंश, शुंग वंश। तो आंसर क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा आपका हर्यक वंश। क्या हो जाएगा आपका? हर्यक वंश। देखिए हर्यक वंश को पितृहंता वंश कहते किसे हैं? क्योंकि इस हर्यक वंश में जितना भी शासक हुआ सब के सब अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा था, इसलिए इस वंश को जो है पितृहंता वंश कहा जाता है। इस हर्यक वंश की जो है स्थापना किया था उसका नाम था बिंबिसार। बिंबिसार यानी भारत का सबसे प्राचीन राजवंश के रूप में किसे जाना जाता है? तो हर्यक वंश को। यानी सबसे प्राचीन वंश जो है हर्यक वंश के आ, नाम से जाना जाता है। सबसे प्राचीन शासक तो आपका क्या हो जाएगा? सबसे प्राचीन शासक हो जाएगा आ, बिंबिसार हो जाएगा। देखिए बिंबिसार का पुत्र था अजातशत्रु, और अजातशत्रु जो क्या किया था, अपने पिता यानी बिंबिसार की हत्या करके गद्दी पर बैठा था। इसके पुत्र उदयन हुआ, वह भी अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा था। यानी जो भी इस वंश में राजा बना वो सब के सब अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा था, इसलिए इस हर्यक वंश को जो है पितृहंता वंश के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, आपका एग्जाम के लिए जो एकदम बहुत एग्जाम में आने वाला प्रश्न करा रहे हैं और आपका जो इसके साथ फुल डिस्कस कर रहे हैं, तो इस पर भी ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे शुद्ध सोने का सिक्का चलाया था किसने? देखिए तीसरा प्रश्न कह रहा है कि भारत में सबसे शुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया था। देखिए यहाँ सोना से जो है प्रश्न तीन प्रकार के आता है कि भारत में सर्वप्रथम सोने का सिक्का किसने चलाया, सबसे शुद्ध सोना का सिक्का किसने चलाया और सबसे उच्च पैमाने पर सोना का सिक्का किसने चलाया। तो यहाँ अलग अलग है, तो आपको बारी बारी से सब बताएंगे। ये प्रश्न कर रहा है सबसे शुद्ध, तो सबसे शुद्ध सोना का सिक्का किसने चलाया था? कनिष्क ने। यानी कनिष्क जो था ये कुषाण वंश का सबसे महान शासक था। कनिष्क किस वंश के शासक था? कुषाण वंश के सबसे महान शासक था। अगर कहे सर्वप्रथम सोने का सिक्का किसने चलाया था भारत में, तो आपका आंसर हो जाएगा इंडो ग्रीक शासक मिनांडर हो जाएगा। और आ, अगर प्रश्न कर दिया कि भारत में सबसे उच्च पैमाने पर सोने का सिक्का किसने चलाया, तो ये आपका हो जाएगा गुप्त शासक। यानी सबसे उच्च पैमाने पर कहे तो गुप्त शासक। सर्वप्रथम भारत में सोना का सिक्का किसने चलाया, तो इंडो ग्रीक शासक मिनांडर। और सबसे शुद्ध सोने का सिक्का कहे तो आपका क्या हो जाएगा? कनिष्क। से तीनों प्रकार से प्रश्न आता है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि मौर्य वंश की स्थापना किसने किया था। देखिए अभी हम चर्चा भी किए थे, मौर्य वंश की स्थापना किसने किया था। बहुत इजी इजी प्रश्न है और जो कि ये सब एग्जाम में आता है, ज़्यादा करके हम इसमें जो है प्रीवियस क्वेश्चन ही लिए हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य वंश की स्थापना जो है किया था किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। यानी चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जो है इसका उत्तराधिकारी जो हुआ था वो हुआ था बिंदुसार हुआ था। और इसी का जो उत्तराधिकारी था वो कौन था? फिर अशोक था। यानी बिंदुसार का पुत्र कौन हुआ? अशोक। देखिए प्रश्न कैसे फंसाता है, कहता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का पौत्र कौन था। तो पौत्र अक्सर लोग समझ जाते हैं पुत्र, पुत्र के मतलब सीधा बिंदुसार कर देते हैं, ये गलत हो जाएगा। पौत्र, पौत्र के मतलब होता है पोता, यानी चंद्रगुप्त मौर्य का पौत्र कौन था? तो अशोक था। और मौर्य वंश के सबसे महान शासक है तो आपका क्या हो जाएगा? अशोक। देखिए यही अशोक के बारे में कहा जाता है कि गद्दी पर बैठने के लिए अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके गद्दी पर बैठा था, ऐसा किताब में लिखता है, लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि नहीं, ऐसा गलत है। तो अशोक जो है अपने निन्यानवे भाइयों, ये टोटल बिंदुसार के 101 पुत्र थे, जिसमें से निन्यानवे भाइयों की जो है हत्या करके गद्दी पर बैठे थे। चलिए अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कह रहा अजात शत्रु किस धर्म मानता था? अजात शत्रु किस धर्म को मानता था? तो बताइए। देखिए अजात शत्रु, अभी हम बताए थे कि अजात शत्रु किस वंश के था? हर्यक वंश के, यानी बिंबिसार के पुत्र था। तो अजात शत्रु जो है आपका ये जैन धर्म को मानता था। अजात शत्रु किस धर्म को मानता था? जैन धर्म के। और अजात शत्रु का उपनाम है कुनिक। अजात शत्रु का उपनाम क्या होगा? कुनिक। देखिए बिंबिसार के अजात शत्रु का पिता कौन था?
बिंबिसार, यानी कि बिंबिसार जो है बौद्ध धर्म को मानता था, यानी ब से बिंबिसार और ब से बौद्ध धर्म, यानी बिंबिसार किस धर्म को मानता था? बौद्ध धर्म को। और उसका पुत्र अजातशत्रु किस धर्म को मानता था? तो वो मानता था जैन धर्म को। चलिए अगला छठा नंबर हम प्रश्न देखेंगे। छठा नंबर प्रश्न, छठा का रहा चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी? देखिए ज़्यादा करके जो हम इस सेट में जो है मौर्य वंश से ज़्यादा प्रश्न लिए हैं, प्राचीन इतिहास है। तो अगला प्रश्न कर रहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो देखिए नेपाल में, तक्षशिला में, कर्नाटक में, श्रवण बेलगोला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्रवण बेलगोला में, यानी कर्नाटक में ये पड़ता है, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जो थे यानी ये अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाए थे और इन्हें जैन भिक्षु के भांति ही मृत्यु हुई। जैन धर्म में एक नाम है जिसका नाम है संलेखन विधि। संलेखन विधि यानी इस विधि में क्या होता है कि शरीर को जो है भूखा प्यासा रख करके जो है प्राण त्याग दिया जाता है। तो इसी संलेखन विधि के द्वारा जो है चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हुई थी, यानी कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में। चलिए अगला प्रश्न जल्दी जल्दी करते हैं। आ, सतमा का रहा महात्मा बुद्ध किसके समकालीन थे बताइए। आ, अगर हो सके तो आप लोग पहले आंसर भी देते जाइए। महात्मा बुद्ध किसके समकालीन थे? अजातशत्रु, बिंबिसार, अशोक, उदयन। अक्सर देखो बच्चा यहाँ गड़बड़ा जाता है अजातशत्रु और बिंबिसार में, लेकिन आपका समकालीन कह रहा तो समकालीन हो जाएगा किसके? बिंबिसार के समकालीन। किसके समकालीन? बिंबिसार के। हाँ, एक है कि महात्मा बुद्ध के मृत्यु जो है किन के समय में हुआ? उस समय हर्यक वंश के राजा कौन था? तो अजातशत्रु था। यानी महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुआ था अजातशत्रु के समय में, लेकिन ये किसके समकालीन थे? तो बिंबिसार के समकालीन थे। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि पाटलिपुत्र नगर की जो है स्थापना, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने किस नदी के संगम पर किया था? तो देखिए अभी जो है पाटलिपुत्र के वर्तमान नाम पटना है, तो पाटलिपुत्र की नगर की स्थापना जो उदयन ने किस नदी के संगम पर किया था? हाँ, अभी तो आप लोग कह दीजिएगा पटना सीधे गंगा नदी के तट पर है, लेकिन जब उस समय स्थापना हुआ था तो गंगा, सोन, पुनपुन ये तीनों नदी के जो है संगम पर जो है स्थापना किया था। तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन का रहा है कि मगध की राजधानी कहाँ थी? बताइए जल्दी आंसर दीजिएगा। मगध की राजधानी कहाँ थी? तो मगध की राजधानी बोलिए, आंसर क्या हो जाएगा? राजगिरी। मगध की राजधानी कहाँ थी? राजगिरी। देखिए राजगिरी से पहले इसका क्या नाम था? आप लोग सोच रहे होंगे वर्तमान में तो अभी राजगिरी के नाम राजगीर है, उससे पहले क्या थी? तो इसका नाम था गृह वज्र। क्या? गृह वज्र। यानी गृह वज्र से नाम बदल करके जो इसका राजगिरी किया किसने? बिंबिसार। अब बिंबिसार जो है अपनी राजधानी कहाँ बनाया? राजगिरी को।
बनाया था। यानी सबसे प्राचीन वंश जो था हर्यक वंश, और हर्यक वंश की राजधानी कहाँ थी? राजगिरी। चलिए अगला प्रश्न दस नंबर का रहा कि अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? चलिए अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ब्राह्मण धर्म, शैव धर्म, क्या होगा बोलिए आंसर। हाँ देखिए अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? तो अशोक जो देखिए बौद्ध धर्म को मानता था। अशोक जो था वो किस धर्म को मानता था? बौद्ध धर्म को मानता था। अशोक बौद्ध धर्म को मानता था। देखिए अशोक जो था यानी कि वो जो है बौद्ध धर्म को अपनाया था और अपने पुत्र संघमित्रा और पुत्री को जो है यानी दोनों को जो है पीपल की डाली लेकर के जो है श्रीलंका भेजा था। यानी बौद्ध महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस वृक्ष के नीचे हुई थी? आ, पीपल वृक्ष के नीचे। और पीपल वृक्ष के नीचे हुआ इसीलिए यानी पीपल वृक्ष के नाम जो है बौद्धि वृक्ष पड़ा, यानी बुद्ध से नाम पड़ गया बौद्धि वृक्ष, तो पीपल के वृक्ष को ही बौद्धि वृक्ष कहते हैं। अशोक जो था एक धर्मनिरपेक्ष शासक था। चलिए अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह करा अशोक ने महेंद्र और संघमित्रा को जो है धर्म प्रचार के लिए किस देश भेजा था? देखिए तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? श्रीलंका। किसको कहाँ भेजा था? श्रीलंका। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन अगला करा मौर्य वंश की, मौर्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? यहाँ पर आपका ऑप्शन दो ही दिख रहा है, बाकी इधर कटा हुआ अब आएगा। तो मौर्य वंश का जो सबसे महान शासक था, हम पहले भी चर्चा किए थे, अशोक। कौन था? अशोक महान। मौर्य वंश का सबसे महान शासक है, तो आपका क्या हो जाएगा? अशोक महान। स्थापना किसने किया था? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार, बिंदुसार के पुत्र अशोक। मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ। मौर्य वंश के अंतिम शासक है तो बृहद्रथ। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? अशोक। यानी कि मौर्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? अशोक। चलिए अब अगला हम क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए। चलिए <clears throat> तेरह देखिए कह रहा है कलिंग का युद्ध का वर्णन किस अभिलेख में किया गया है? देखिए मतलब मौर्य वंश से आपका प्रश्न छूटने वाला नहीं, लगभग फुल डिस्कस इस पर कर देंगे। यानी मौर्य वंश का कलिंग का युद्ध कब, किस अभिलेख में, सबसे पहले तो जानेंगे कि कलिंग की लड़ाई कब हुई थी। तो कलिंग की लड़ाई जो लड़ा गया था वो आपका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, यानी कि इसमें कहा जाता है कि लगभग एक लाख लोग मारे गए थे और डेढ़ लाख लोग घायल हुए थे। यानी इतना बड़ा नरसंहार हो गया था। इसी चीज़ को देखकर जो अशोक यानी मैदान में ही शस्त्र को त्याग दिया था, वहीं शस्त्र फेंक दिया था, कहा था अब हम जो है शस्त्र नहीं उठाएंगे। यानी वहीं से जो है अशोक जो है यानी फिर जो है बाद में वो धम्म की नीति को अपना लिए थे। तो देखिए कलिंग का युद्ध का जो जानकारी मिलता है वो अशोक के तेरहवें शिलालेख से, क्या शिलालेख से? तेरहवें शिलालेख से। यानी भारत में अशोक के अभिलेखों की संख्या लगभग 45 से 50 जो है खोजा गया। भारत, नेपाल, अफगानिस्तान में भी, भारत के अलावे अन्य देशों में भी खोजा गया। अगला प्रश्न का रहा है चौदह, मेगास्थनीज किस भारतीय शासक के दरबार में भारत आए थे? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, स्कंदगुप्त। तो मेगास्थनीज किसके दरबार में आए थे? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ये जो थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है कि अशोक के अभी तक प्राप्त, अशोक के अभिलेख अभी तक प्राप्त हुए, मतलब अशोक के जो अभिलेख अभी तक के कुल कितने प्राप्त हुए हैं, अगर गिनती किया जाए तो लगभग जो अशोक के अभिलेख जो है 45 से 50 मिले हैं। टोटल अभिलेख के बात करें तो 45 से 50। तो ऑप्शन में देखिए 30, 40, 35, 45, तो आपका ऑप्शन से के हिसाब से क्या आंसर हो जाएगा? 45 हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 का रहा, राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहता था? बढ़िया प्रश्न है, समझ रहे हैं। हाँ, राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहता था? तो ये आपका हो जाएगा बिंबिसार के दरबार में। किसके दरबार में? बिंबिसार के दरबार में रहता था। कौन? राजवैद्य जीवक, यानी बहुत बड़ा ये राजवैद्य थे और आ, ये जो है बिंबिसार के दरबार में रहते थे। बिंबिसार हर्यक वंश के था। अगर प्रश्न आ जाए कि राजवैद्य जो जीवक थे, यानी जीवक ये जो थे, यानी किस राजवंश से संबंधित है, तो आपका हो जाएगा हर्यक वंश। चलिए अगला प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, कह रहा है सबसे प्राचीन वंश कौन था? बताइए। हाँ, पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि सबसे प्राचीन वंश कौन था, तो आपका क्या हो जाएगा आंसर? हर्यक वंश। सबसे प्राचीन वंश हर्यक वंश। स्थापना किया था बिंबिसार, इसलिए प्राचीन वंश के संस्थापक कहा गया, सबसे प्राचीन राजा कहता आपका हो जाएगा क्या? बिंबिसार। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह देखिए क्या कर रहा है, तक्षशिला किस राज्य में स्थित है? यानी कि देखिए कुल सोलह महाजनपद का उदय हुआ था। सोलह महाजनपद में यानी कह रहा है कि तक्षशिला जो है किस राज्य में स्थित है? नहीं तो गंधार के जो है राजधानी कहाँ थी? तक्षशिला, यानी कि गंधार में हो गया तक्षशिला। सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद का है तो आपका कौन था? मगध। कौन था? सबसे शक्तिशाली महाजनपद मगध था। चलिए अगला प्रश्न, पाटलिपुत्र को किस राजा ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? बताइए। आज जैसे हर्यक वंश के जो राजा था बिंबिसार, वो तो अपनी राजधानी राजगिरी बनाया था, तो पाटलिपुत्र को आ, किस राजा ने जो है सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? हम पहले भी बताएं कि गंगा सोन पुनपुन नदी के संगम पर उदयन ने जो है पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किया था। तो पाटलिपुत्र को किसने बसाया? उदयन ने। ये उदयन जो था हर्यक वंश के राजा था। अगला प्रश्न कर रहा है क्वेश्चन नंबर बीस कि शक संवत की शुरुआत किस शासक ने किया? शक संवत बताइए। देखिए शक संवत जानने से पहले एक चीज जान लीजिए कि भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है, यानी ये जो है शक संवत पर ही आधारित है, यानी इस शक संवत को जो है 22 मार्च उन्नीस को 22 मार्च उन्नीस को जो है भारत सरकार ने इसे राष्ट्रीय कैलेंडर का दर्जा दिया। तो यही जो है यानी शक संवत पर यह जो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर आधारित है। तो ये शक संवत की शुरुआत किसने किया था? तो ये किसने किया था? कनिष्क किया था। ये अठहत्तर ईस्वी में किया था। कब किया था? अठहत्तर ईस्वी में। गद्दी पर बैठते ही, यानी जैसा ही गद्दी पर बैठा, गद्दी पर बैठते ही जो शक संवत को चलाया था। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए। क्वेश्चन देखिए इक्कीस क्या कह रहा है, सिंधु घाटी। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का प्रश्न आ गया है। आ, इसमें बताए थे ज्यादा करके मौर्य वंश का प्रश्न है, लेकिन अब जो है मौर्य वंश के शायद प्रश्न कम मिलेगा। आ, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सब लोग जानते होंगे अगर पढ़ रहे होंगे तो। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता, कांस्ययुगीन सभ्यता, भारत की सभ्यता, सैंधव सभ्यता या फिर भारत के सबसे प्राचीन सभ्यता के रूप में इसे जाना जाता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इंपॉर्टेंट की इसको कहिए इंपॉर्टेंट के होल स्क्वायर, मतलब इतना बार नहीं प्रश्न आया है ना कि बस कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किस धातु से अनभिज्ञ थे, किस धातु के बारे से में वो नहीं जानते थे, किसके बारे में अपरिचित थे। लगभग हर साल ट्वेल्थ का तो हिस्ट्री में मतलब हर साल पूछ ही देता है। तो देखिए हड़प्पा सभ्यता के लोगों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो लोहा का, यानी वो लोग जो थे लोहा से अपरिचित थे, लोहा के बारे में कोई भी उन्हें ज्ञान नहीं था। देखिए हड़प्पा सभ्यता है तो इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का जो काल रहा था यानी 2500 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व। हालांकि कई इतिहासकारों के अनुसार यह जो है काल विवादित भी है, लेकिन आपका एग्जाम में जब भी आए तो आपको यही मारना है 2500 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व। कार्बन 14 विधि इसको सही माना है, अधिकांशतः विद्वानों ने इसी को ही सही माना है, तो हम भी इसको सही भी मानेंगे और हमारे साथ साथ ना आपको भी सही मानना है, और मानने नहीं मानना पड़ेगा। समझ रहे हैं ना, जिसको मान लेते हैं अपना है तो वो अपना है, और अपना है जो सपना है, समझ रहे हैं ना। तो सपना जैसा ही सोकर उठिएगा वो सपना बस नींदे तक रहेगा। तो सपना के पीछे ध्यान नहीं देना, अपना के पीछे ध्यान देना है, समझ रहे हैं। तो अपना है जो अपना है। चलिए तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक चला और ये लोग लोहा से अपरिचित थे, आ, तांबा से परिचित थे ये सब। चलिए, हर सबसे प्राचीन वेद कौन है? क्या कह रहा है? सबसे प्राचीन वेद कौन है? प्राचीन माने पुराना, सबसे पुराना। सबसे पहले जानेंगे वेद कई गो? चार गो। वेद कितना है? चार गो है, चार वेद। कौन कौन? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। सबसे पुराना वेद का है ऋग्वेद। सबसे पुराना वेद ऋग्वेद। अगर कहे सबसे नवीन वेद, नवीन का अर्थ होता है नया, तो आपका क्या हो जाएगा? अथर्ववेद। सबसे नवीन वेद अथर्ववेद, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद। देखिए, भारतीय संगीत का वेद किसे कहा जाता है? तो हो जाएगा आपका क्या? सामवेद। सा से संगीत, सा से सामवेद, सा से संगीत, सा से सामवेद। और देखिए, यजुर्वेद में यज्ञ के विधि विधान का विवरण किस वेद में मिलता है? तो यजुर्वेद में। या से यज्ञ और या से यजुर्वेद। तो यज्ञ के विधि विधान का विवरण कहाँ मिलता है? यजुर्वेद में। चलिए, चारों वेद की हो गया। सबसे प्राचीन वेद का है ऋग्वेद। भारतीय संगीत का जनक किस वेद को माना जाता है? सामवेद को। आ, यज्ञ के विधि विधान का विवरण किस वेद में है? यजुर्वेद में। और सबसे नवीन वेद किसे कहा जाता है? अथर्ववेद में। चलिए, अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर 23 का रहा है, कुषाण वंश का सबसे योग्य एवं महान शासक कौन था? हम बहुत बार चर्चा कर चुके हैं कुषाण वंश, कुषाण वंश कि कुषाण वंश के देखिए, कुषाण वंश का अगर संस्थापक के बात करें, संस्थापक तो हो जाएगा कुजुल कडफिसस। कुजुल कडफिसस। कुषाण वंश की स्थापना किसने किया था? कुजुल कडफिसस। आ, ज्यादा नहीं, आपका आज तीस प्रश्न ही लेंगे, आ, लेकिन आपका जो है फुल डिस्कशन के साथ है। कुजुल कडफिसस था। तो कुषाण वंश का सबसे शासक कौन था? कनिष्क, जो कि भारत में जो है यानी शक संवत किसने चलाया था? कनिष्क। सबसे शुद्ध सोना का सिक्का किसने चलाया था? कनिष्क। शुद्ध कहे तो कनिष्क, शुद्ध माने कान समझ रहे हैं, यानी कान में पहनना है शुद्ध सोना के सिक्का, यानी का से कनिष्क और का से आ, कान में जो पहनना है शुद्ध सोना का, आ, जो भी हो गया। चलिए, तो इसका हो गया आंसर क्या? कनिष्क। अगला प्रश्न हम देखेंगे, तेईस हो गया आपका, चौबीस देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर चौबीस। अब हाँ आ ही गया प्रश्न, भारत में सर्वप्रथम सोने का सिक्का किसने जारी किया था? भारत में सर्वप्रथम सोने का सिक्का किसने जारी किया था? तो क्या हो जाएगा आपका? कुषाण वंश, सातवाहन वंश, शुंग वंश और इंडो ग्रीक वंश। क्या होगा आंसर बोलिए? शुंग वंश, सातवाहन। तो भारत में सर्वप्रथम सोने का सिक्का जारी किसने किया था? इंडो ग्रीक शासक। और इंडो ग्रीक शासक उसका नाम क्या था? मिनांडर। इंडो ग्रीक शासक मिनांडर। चलिए ये भी देखिए डिस्कशन में हो चुका है। शक संवत की शुरुआत कब हुई थी? देखिए आपको कंफ्यूजन करने के लिए देख सकते हैं, अठहत्तर ईस्वी, अठहत्तर पूर्व, अंठावन ईस्वी, अंठावन ईसा पूर्व। ईस्वी और ईसा पूर्व को ध्यान रखना है। बच्चा सोचेगा शक संवत, आहा ओ माई गॉड, अठहत्तर ईसा पूर्व आंसर, और आपका ही कुछ ही हो चुका है।
गलत। आपका आंसर क्या होगा? अठहत्तर ईस्वी, ईस्वी, ईसा पूर्व नहीं, ईस्वी। चलिए अगला पच्चीस तो हो गया। क्वेश्चन नंबर हम छब्बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए कहाँ है। देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस का रहा है, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? वाह, सबसे हल्का प्रश्न, धरती पर के सबसे हल्का प्रश्न। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? बच्चा बच्चा जानता होगा। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? हेरोडोटस। क्या हो जाएगा? हेरोडोटस। यानी इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को कहा जाता है। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से लिपस्टिक का साक्ष्य मिला है? सोच रहे हैं आज से पाँच हजार वर्ष पहले की कहानी हड़प्पा सभ्यता, वहाँ के महिला लोग लिपस्टिक लगाती थी, पुरुष नहीं, महिला की चर्चा है। लिपस्टिक का साक्ष्य जो है किस स्थल से मिला है? तो देखिए जैसे हड़प्पा से आ, क्या मिला था? स्त्री के मूर्ति, यानी स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ एक मूर्ति जो है ऐसा प्रतिमा दिखाया गया। मोहनजोदड़ो से कांस्य के प्रतिमा निकला था। तो आपका जो लिपस्टिक का साथ जो मिला था आ, इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, तो यहाँ जो आंसर हो जाएगा आपका कोई नहीं, इनमें से जो हुआ स्थल नहीं है, यानी कि वो जो निकला था जिसका नाम था चन्हुदड़ो, यानी चन्हुदड़ो से जो है लिपस्टिक का साक्ष्य मिला है। जैसे मोहनजोदड़ो की नारियां साज श्रृंगार करती थी, वहाँ से काजल पाउडर इत्यादि का भी संकेत ये सब मिले हैं। वहाँ की नारी साज श्रृंगार करती थी, आभूषण पहनते थे, कर्णफूल, कंठहार, हंसली, भुजबंद, कमरधानी इत्यादि ये सब पहनते थे। तो चलिए इसी के साथ आ, आ, चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। देखिए तो क्या हो गया इसका आंसर अभी हम आपको बताए थे, सिंधु की स्थल से लिपस्टिक का साक्ष्य मिला है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या? आ, बोले थे आपको चन्हुदड़ो से। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, क्वेश्चन अट्ठाईस देखिए, कह रहा है प्राचीन भारत में अभिलेख की शुरुआत किस शासक ने किया था? प्राचीन भारत में अभिलेख की शुरुआत किस शासक ने किया था? देखिए यानी सबसे पहले भारत में अभिलेख की शुरुआत करने वाला शासक कौन था? एकदम हल्का प्रश्न है, आंसर आपका क्या हो जाएगा? अशोक। देखिए अशोक जो ऐसा करना ईरानियों से सीखा था, ईरानी शासक था डेरियस प्रथम या दारा प्रथम, ऐसा करना जो है ये ईरानियों से सीखा था। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा? भारत में जो शुरुआत किसने किया था? अशोक। अशोक के बताए में कि 45 से 50 लगभग अभिलेख मिले हैं। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का तृतीय शासक कौन था? तृतीय शासक तो पहला बताएँ चंद्रगुप्त मौर्य, उसका पुत्र हुआ बिंदुसार, अब बिंदुसार के पुत्र हुआ कौन? अशोक। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? देखिए अशोक कहाँ है? ऑप्शन नंबर का। चलिए अब इसी के साथ जो हम अब लास्ट प्रश्न करते हैं, आ, बाकी प्रश्न जो है हम आपको अगले वीडियो में देंगे, तो आप लोग जरा सा इसको ध्यान से पढ़िएगा, एकदम एग्जाम में आने वाला प्रश्न है, आप क्वेश्चन बैंक से Bihar Board में जा करके मिला सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन था? सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली, तो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, कौन था? मगध। कौन था? मगध। तो चलिए आ, आप सभी को धन्यवाद, इतना ही, आ, बाकी thank you.